तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class का उर्दू का चैप्टर नंबर 32 पढ़ने वाले हैं। नाम है shikast e zinda ka khawab, जो कि एक nazm है यानी कि कविता है, और बहुत ही जोश और जुनून भर देने वाला ये कविता है, क्योंकि इस कविता में बात की गई है हमारे भारत देश की। मतलब ये कविता ही लिखा गया है हमारे भारत देश के ऊपर। जब भारत को स्वतंत्रता दिलाने के लिए भारत के देशवासी संघर्ष कर रहे थे तो उस वक्त के मोमेंट को, उस वक्त के दृश्य को इस कविता में उजागर किया गया है। पूरी मंजरकशी की गई है उस वक्त के मोमेंट को, ठीक है। मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि आज के इस वीडियो में पूरा डिस्कस होने वाले, फुल्ली डिस्कस होने वाली है हमारे भारत देश के ऊपर, प्लस भारत देश के उन देशवासियों के ऊपर जिनको अंग्रेज़ों ने कैदखाने में कैदी बनाकर रखा हुआ था। किस तरह भारत के लोगों के अंदर वो जोश, वो जुनून, वो मोटिवेशन आया अपने देश के प्रति, किस तरह वो संघर्ष किए, ये हर एक चीज़ उजागर होगा, ठीक है। एकदम अच्छे तरीके से मंजरकशी की गई है, ठीक है। और पता है आप लोगों को, उस वक्त जब भारत को आज़ादी दिलाने के लिए लोग संघर्ष कर रहे थे, उस वक्त के जितने भी मुसन्निफ़ थे यानी कि लेखक, राइटर, और जितने भी शायर थे, वो अपनी आंखों से ये सारी घटना देख रहे थे। और ऐसा हो सकता है कि लेखक उस मतलब भारत को स्वतंत्रता दिलाने के संघर्ष की कहानी को न लिखें, तो जितने भी उस वक्त के लेखक थे, शायर वगैरह थे, भारत को स्वतंत्रता दिलाने की संघर्ष को लेकर कई सारे शायर जो है ना nazm गज़ल कहें, ठीक है, मतलब nazm यानी कि कविताएं लिखें, प्लस बहुत सारे लेखक हैं जिन्होंने कहानी लिख दिया, बहुत सारे ऐसे लेखक हैं जिन्होंने मजमून यानी कि निबंध लिख दिया। और उन्हीं में से एक शायर या फिर आप कह सकते हैं मुसन्निफ़, उन्हीं में से एक शायर हैं जिनका नाम है zosh malih abadi। क्या नाम है? zosh malih abadi। देखिए इनके नाम में ही जोश लगा है, सोचिए इनकी कविता कितना जोश से भरपूर्ण होगा। इनके नाम ही में क्या है? जोश। zosh malih abadi एक ऐसे शायर थे जो कि ये भी अपनी आंखों से उस वक्त के मंज़र को देखे थे, और इसीलिए इन्होंने क्या किया, हमारे भारत देश के जितने भी देशवासी थे जब संघर्ष कर रहे थे भारत को आज़ादी दिलाने के लिए, तो उस वक्त के मंज़र को कविता के तौर पर लिखकर उजागर कर दिया, ठीक है। तो इसी कविता का मतलब nazm का क्या नाम है? shikast e zinda ka khawab। मतलब कि ये shikast e zinda ka khawab नाम का nazm जो है, इसके शायर कौन है, लेखक कौन है? तो याद रखिएगा zosh malih abadi। क्वेश्चन पूछेगा तो छोड़कर नहीं आना है, ठीक है। अब देखिए, शिकस्त का मतलब होता है हार, जिंदा का मतलब होता है कैदखाना यानी कि जेल, और ख्वाब का मतलब क्या होता है? सपना। मतलब उस वक्त हुआ ये था ना कि अंग्रेज जितने भी थे सभी लोग हमारे भारत देश के देशवासियों को कैद खाने में कैदी बनाकर रखे थे, तो ये उसी पर nazm लिखी गई थी, zosh malih abadi लिखे थे।
shikast e zinda ka khawab, यानी कि शिकस्त मतलब हार। आप लोग सुने होंगे ना, मैंने उसको शिकस्त दे दी यानी कि हरा दिया। तो शिकस्त का मतलब क्या होता है? हार, यानी कि ऐसा ख्वाब जिसमें कैदखाने की हार हो रही हो, मतलब कि कैदखाने से कैदी कैदखाने को तोड़कर निकल रहे हों, वैसा ख्वाब, ठीक है। तो ये इस nazm का टाइटल है, बहुत ही ज़बरदस्त nazm है। चलिए सबसे पहले हम लोग इस nazm को ही पढ़ लेते हैं, तब हम लोग zosh malih abadi के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझेंगे, क्योंकि इनका nazm आप लोग पढ़ेंगे ना तो जो वो जोश आएगा, वो जुनून आएगा, उससे आप लोग को पता चलेगा कि वाकई में zosh malih abadi nazm लिखा करते थे, ठीक है। तब इनके बारे में और भी ज़्यादा आप लोग एक्साइटेड होकर जानने की कोशिश करेंगे कि हाँ, इनकी पैदाइश कहाँ हुई, इनका असल नाम क्या है, ये हर एक चीज़। तो चलिए सबसे पहले मैं ये nazm shikast e zinda ka khawab, इस nazm को पढ़कर मैं आप लोगों को तशरीह कर देती हूँ, प्रत्येक लाइन का अर्थ समझा देती हूँ पढ़कर, ठीक है। और आप लोग सुनिएगा, बहुत ही बेहतरीन ढंग से लिखे हैं zosh malih abadi इस कविता को, ठीक है। देखिए स्टार्टिंग में लिखे हैं zosh malih abadi कि क्या हिंद का जिंदा कांप रहा है, गूंज रही है तकबीरें, उकताए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें। यहाँ पर बोल रहे हैं कि क्या बात है, हिंद यानी कि हिंदुस्तान का जिंदा कांप रहा है, यानी कि हिंदुस्तान का जो कैदखाना है, जेल, अब वो कांप रहा है, गूंज रही है तकबीरें, यानी कि सभी भारत देशवासियों के कानों में नारा गूंज उठा है, उकताए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें। अब कैदी उकता गए हैं, उग गए हैं और तोड़ रहे हैं जंजीरें, मतलब अपनी जंजीरों को तोड़ रहे हैं। दीवारों के नीचे आ आकर यूं जमा हुए हैं जिंदानी, सीनों में तलातुम बिजली का, आंखों में झलकती शमशीरें। यहाँ पर बोला जा रहा है कि दीवारों के नीचे आ आकर यूं जमा हुए हैं जिंदानी, यानी कि दीवारों के, जो कैद खाने की दीवार है ना, उसके नीचे आ आकर जितने भी जिंदानी हैं, यानी कि कैदी हैं, जिंदानी का मतलब क्या, कैदी, तो जितने भी कैदी हैं वो कैदखाने के दीवार के नीचे आ आकर जमा हो गए हैं। अब वो कैदखाने की दीवार को तोड़ रहे हैं। सीनों में तलातुम बिजली है, यानी कि सीनों में क्या है, बिजली सी चमक है, आंखों में झलकती शमशीरें, यानी कि आंखों में तलवार सी चमक है। भूखों की नज़र में बिजली है, तोपों के दहाने ठंडे हैं, तकदीर के लब को जुम्बिश है, दम तोड़ रही है तदबीरें। बोला जा रहा है कि अब भूखे और गरीब लोग भी हैं ना, उनके अंदर से भी डर ख़त्म हो चुका है, अब उनकी नज़र में भी बिजली है, अब उनके अंदर भी बिजली, वो जोश, वो जुनून आ गया है, अपने देश के प्रति प्रेम जाग उठा है। अब वो भी नहीं डर रहे हैं, निडर होकर तोप के सामने भी खड़े हो जा रहे हैं कि मारना चाहते हो मारो, हम अपने देश के लिए कुर्बान हो जाने को तैयार हैं, हम अपने देश के लिए शहीद होने को तैयार हैं। और शायद यही वजह है कि अब अंग्रेज़ पीछे हट रहे हैं, उनके कदम पीछे हट रहे हैं और जो तोपों के दहाने हैं वो ठंडे पड़ने लग रहे हैं, यानी कि अब तोप भी ठंडा पड़ जा रहा है इस तरह का जोश जुनून देखकर।
तोपों के दहाने भी ठंडे हो जा रहे हैं, तोप भी ठंडा पड़ जा रहा है। अब गरीब लाचार लोग भी नहीं डर रहे हैं। तकदीर के लब को जुम्बिश है, यानी कि तकदीर का जो होंठ है लब, अब वो भी लड़खड़ा रही है, क्या किया जाए, वो भी कश्मकश में फंसी हुई है। सोच रही है कि भारत के लोगों के अंदर देश प्रेम कैसे जाग उठा, ठीक है। और जितने भी अंग्रेज़ के जितने भी चाल हैं, जितने भी चालाकी कर रहे हैं, चालबाजी कर रहे हैं अंग्रेज़, उनके सारे चाल नाकामयाब होते जा रहे हैं, उनकी सारी चालाकियों पर पानी फिरते चला जा रहा है, ठीक है। आंखों में गदा की सुर्खी है, बेनूर है चेहरा सुल्तां का, तखरीब ने परचम खोला है, सजदे में पड़ी है तामीरे। बोला जा रहा है कि जो सुल्तान है, उस वक्त का राजा अंग्रेजी ना हुआ करता था, सुल्तान अंग्रेज होता था, वायसराय बोल सकते हैं। तो बोला जा रहा है यहाँ पर कि जो सुल्तान है, सुल्तान की आंखों में गदा की सुर्खी है, यानी कि सुल्तान की आंखों में अब घबराहट और डर देखने को मिल रहा है, साफ साफ डर झलक रहा है सुल्तान की आंखों में। वो घबराया हुआ है कि अचानक देश प्रेम भारत के लोगों के अंदर कैसे जाग उठा, इतना जोश और जुनून कैसे जाग उठा। वो डरा हुआ है, घबराया हुआ है, और ये सोच सोच कर जो सुल्तान का चेहरा है वो बेनूर हो चुका है, ठीक है। और जितनी भी मतलब अब कैद खाने की जो दीवारें हैं अब वो क्या सजदे में पड़ चुकी हैं, यानी कि कैद खाने की दीवारें जो है ना अब वो नीचे गिर चुकी हैं। क्या उनको खबर थी जो ज़ेर व ज़बर रखते थे जो रूह मिल्लत को, क्या उनको खबर थी ज़ेर व ज़बर रखते थे जो रूह मिल्लत को, उबलेंगे ज़मीं से मारेसिया, बरसेंगी फलक से शमशीरें। बोला जा रहा है कि क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि ज़ेर व ज़बर रखते थे जो रूह मिल्लत को, यानी कि भारत के जितने भी लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा तड़पाए थे, बहुत ज़्यादा एक दूसरे से झगड़ा फसाद और भारत के लोगों को तितर बितर करके रख दिए थे, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा परेशान किए थे, बहुत ही ज़्यादा समस्या और दुख और तकलीफ़ दिए थे ये अंग्रेज। तो क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि एक दिन ऐसा आएगा कि वही भारत देश के लोग ज़मीन से काला सांप बनकर उबलेंगे और फलक यानी कि आसमान से शमशीर यानी कि तलवार बनकर बरसेंगे? क्या उनको खबर थी सीनों से जो खून चुराया करते थे एक रोज़ उसी बेरंगी से झलकेंगी हज़ारों तस्वीरें? क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी जो सीनों से खून चुरा लिया करते थे, खून चूसा करते थे, खून बहाया करते थे हमारे भारत देश के देशवासियों को, क्या उनको खबर थी कि एक रोज़ ऐसा भी आएगा कि उसी बेरंगी से झलकेगी हजारों तस्वीरें, वही भारत देश के लोग उन्हीं के खून के प्यासे हो जाएंगे? क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी? क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि उन्हीं को कत्ल करने के लिए भारत देश के लोग तैयार हो जाएंगे? क्या उनको खबर थी होठों पर जो कुफल चढ़ाया करते थे एक रोज़ उसी खामोशी से टपकेंगी दहकती तकरीरें? क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी जो होठों पर कुफल चढ़ा दिया करते थे, यानी कि अपने सामने भारत देश के लोगों को खड़ा होना तो दूर, बोलने भी नहीं दिया करते थे, होंठों पर कुफली यानी कि ताले चढ़ा दिया करते थे। क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि एक रोज़ ऐसा भी आएगा, एक दिन ऐसा भी आएगा कि उसी खामोशी से टपकेंगी दहकती दहकती तकरीरें। मतलब क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि वही खामोशी से गरम गरम तकरीरें, दहकती हुई तकरीरें टपकेंगी? क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी? नहीं खबर थी। संभलो कि वह जिंदा गूंज उठा, झपटो कि वह कैदी छूट गया। बोला जा रहा है कि संभलो कि वो जिंदा गूंज उठा है, वो कैद खाना गूंज उठा है, और झपटो भागो कि वह कैदी छूट गया है। उठो कि वह बैठी दीवारें, अब तुम उठ जाओ क्योंकि अब दीवारें जो है ना बैठ चुकी हैं, कैद खाने की जेल की दीवारें अब बैठ चुकी हैं, गिर चुकी हैं। दौड़ो कि वह टूटी जंजीरें, दौड़ो अब जंजीरें बेड़ियाँ वगैरह टूट गई हैं, अब कैद खाने से कैदी बाहर निकल आए हैं। भागो दौड़ो झपटो संभलो, जिंदा गूंज उठा है, यानी कि कैद खाना गूंज उठा है। और उठो कि वह बैठी दीवारें, दीवारें बैठ चुकी हैं, और दौड़ो कि टूटी जंजीरें, जंजीरें टूट गई हैं। ठीक है, कितना जोश भर देने वाला ये nazm है ना। आप लोगों को मैं पढ़ी होंगी तो आप लोगों को समझ में तो आ ही गया होगा। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लिखे थे zosh malih abadi। थोड़े देर के लिए हमारे अंदर भी जोश आ गया था, और क्यों ना आ जाए जोश, अपने देश की बात हो रही थी यहाँ पर, अपने भारत देश की बात हो रही थी, तो जोश जुनून आना तो लाजमी है। अब अंदर से ही मोटिवेशन आ जाता है एक अलग तरह का, जहाँ पर अपने देश की बात होती है। तो चलिए, अब तो nazm तो समझ गए आप लोग, इससे कोई भी क्वेश्चन पूछेगा आसानी से आप लोग बता सकते हैं। पूरा जितना भी nazm में जितना भी लाइन था हर एक लाइन को पढ़कर उसका तशरीह कर दी। कोई भी दो लाइन उठाकर पूछ देगा कि इसका तशरीह कीजिए, आप लोग आसानी से कर सकते हैं। अब चलिए zosh malih abadi के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता है कि मुसन्निफ से क्वेश्चन ना पूछे। भले ही चैप्टर से क्वेश्चन पूछना भूल सकता है bihar Board, लेकिन मुसन्निफ से क्वेश्चन नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं, कतई नहीं हो सकता है। सपने में भी ऐसा सोच नहीं सकता है बिहार ब-, bihar Board सपने में भी रहेगा ना तो भी मुसन्निफ से जरूर क्वेश्चन पूछता है। तो भले ही आप लोग चैप्टर पढ़े ना पढ़े, लेकिन मुसन्निफ के बारे में सारा डिटेल्स ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि यहाँ पर समझिए मुसन्निफ से सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन पूछा जाता है और बचा थर्टी परसेंट वो तो चैप्टर से पूछा जाता है। तो चलिए फटाफट समझते हैं। zosh malih abadi का रियल नेम है शब्बीर हसन खां, तखल्लुस है जोश। देखिए यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा, zosh malih abadi का रियल नेम शब्बीर हसन खां है, लेकिन ये मशहूर किस नाम से हुए हैं? zosh malih abadi के नाम से। क्यों? क्योंकि इनका तखल्लुस था जोश और ये मलिहाबाद में पैदा हुए थे, तो जोश प्लस मलिहाबाद, तो zosh malih abadi के नाम से ये मशहूर हो गए। भले ही इनका रियल नेम क्या था, शब्बीर हसन का। तो क्वेश्चन पूछ देता है कि zosh malih abadi का रियल नेम क्या है, असल नाम, तो ऑप्शन में दिया रहेगा शब्बीर हसन का, धीरे से टिक कर दीजिएगा। तखल्लुस जोश था, यानी कि शेर व शायरी के लास्ट लाइन में ये जोश नाम यूज़ करते थे। पैदाइश यानी कि इनका जन्म हुआ था अठारह सौ छियानवे, तकरीबन आप बोल सकते हैं, अनुमान लगाकर बताया गया है अठारह सौ छियानवे में इनकी पैदाइश हुई थी लखनऊ के मलिहाबाद। मलिहाबाद जो था ना, ये आप बोल सकते हैं मलिहाबाद का एक कस्बा कवलहार, अठारह सौ छियानवे में लखनऊ के मलिहाबाद का एक कस्बा था कवलहार, वहाँ पर zosh malih abadi की पैदाइश हुई। वालिद यानी कि पिताजी का नाम था बशीर अहमद खां, दादाजी का नाम था मोहम्मद अहमद खां, परदादाजी का नाम था फ़कीर मोहम्मद खां और ये सभी लोग शायर थे। आप यूँ कह सकते हैं कि zosh malih abadi एक ख़ानदानी शायर थे क्योंकि इनके ख़ानदान में सभी लोग शायर थे और इनका घरेलू माहौल बहुत ही आप बोल सकते हैं अदबी था, घर के लोग पढ़े लिखे थे, शायराना भी था क्योंकि सभी लोग शायर शेर व शायरी किया करते थे, सभी लोग शायर थे। नासिक के शागिर्द शेख इमाम बख्श, ये याद रखिएगा, ये मैं आप लोगों को बाद में बताऊँगी, इसको ना स्टार लगाकर साइड में रख देती हूँ। सबसे पहले इनके बारे में समझ लीजिए। zosh malih abadi जो है ना उर्दू, फारसी और अरबी अरबी की इब्तदाई तालीम घर पर ही हासिल किए थे। उर्दू, फारसी और अरबी तीन लैंग्वेज की इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा जो है ना ये घर पर ही लिए थे और फिर लखनऊ, अलीगढ़, सीतापुर और आगरा में सीनियर कैम सीनियर कैम्ब्रिज तक तालीम हासिल किए थे। देखिए इब्तदाई तालीम, शुरुआती शिक्षा तो अपने घर में ही ले लिए, घर के घर के लोग पढ़े लिखे थे तो घर पर ही मिल गया इनको, शुरुआती पढ़ाई लिखाई जो है ना घर पर ही कर ली है। उसके बाद से लखनऊ, अलीगढ़, सीतापुर, आगरा जैसे अलग अलग एजुकेशनल डिपार्टमेंट में जाकर सीनियर कैम्ब्रिज तक तालीम यानी कि पढ़ाई लिखाई किए थे। ठीक है, उन्नीस सौ चौदह में इनकी शादी हो गई थी अशरफ जहाँ बेगम से, जो कि मोहम्मद मुकीम खां की लड़की थी। अशरफ जहाँ अशरफ जहाँ बेगम ये किनकी बेटी थी, किनकी साहबजादी थी? तो मोहम्मद मुकीम खां की। ठीक है, तो उन्नीस सौ चौदह में अशरफ जहाँ बेगम से zosh malih abadi की शादी हो गई। ठीक है, हैदराबाद के दारुल तर्जुमा में मुलाजमत करना। देखिए जब zosh malih abadi के वालिद का इंतकाल हो गया ना तो इनकी आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब हो गई थी, पैसों की कमी हो गई थी, जिसकी वजह से zosh malih abadi को नौकरी करना पड़ा। और अल्लामा इकबाल के सिफारिश पर एक क्या नाम था, राजा थे शायद, एक मिनट देख ले रही हूँ, अल्लामा इकबाल की सिफारिश पर महा महाराजा थे, महाराजा श्री कृष्ण प्रसाद, श्री श्री कृष्ण प्रसाद, जी हाँ, तो एक महाराजा थे श्री कृष्ण प्रसाद, अल्लामा इकबाल की सिफारिश पर महाराजा श्री कृष्ण प्रसाद जो है ना वो zosh malih abadi को नौकरी दिए, मुलाजमत दिए, हैदराबाद के दारुल तर्जमा में मुलाजमत करने लगे। किस डिपार्टमेंट में ये काम दिए थे? महाराजा, क्या नाम, बार बार मैं इन महाराजा का नाम जो है ना भूल जा रही हूँ, महाराजा श्री कृष्ण प्रसाद, महाराजा श्री कृष्ण प्रसाद जो है ना वो नौकरी दिए थे zosh malih abadi को दारुल तर्जुमा में। ठीक है, तो हैदराबाद के दारुल तर्जुमा में मुलाजमत करने लगे zosh malih abadi. ठीक है, और उसके बाद से ये आज़ादी के बाद पाकिस्तान चले गए थे। और याद रखिएगा इनका इंतकाल हो गया था 22 फरवरी उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को। zosh malih abadi के nazm व नसर की दो दर्जन किताबें हैं, मतलब दो दर्जन किताबें अभी आप बोल सकते हैं महफूज आप लोगों को मिल जाएंगी। वैसे तो zosh malih abadi बहुत सारी किताबों को लिखे थे, लेकिन अभी भी दो दर्जन किताबें जो है ना nazm व नसर दोनों की, nazm मतलब कविता, नसर में उस तरह की कैटेगरी आ जाते हैं जैसे कि मजमून आम बोलचाल की तरह जो लिखा जाता है, नसर में आप लोगों को बताई हूँ आम बोलचाल की तरह बातचीत की तरह जो लिखा जाता है ना, जैसे कि मजमून हो गया, बातचीत, निबंध बातचीत की तरह लिखा जाता है, कहानी जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं उसी तरह लिखा जाता है। तो कहानी, दास्तान, निबंध यानी कि मजमून वगैरह सब नसर के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। तो nazm व नसर की दो दर्जन किताबें यानी कि चौबीस किताबें हैं zosh malih abadi की। कुछ इंपॉर्टेंट किताबों का नाम यहाँ पर दे दिया गया है। यादों की बारात ये खुद नविश्त का किताब है, ठीक है। रूह अदब, नक्शो निगार, शोला व शबनम, जुनून व हिकमत, हुर्फ हर्फ व हकायत, आयात व नक़मात, सैफ़ व सुबह वगैरह वगैरह, इनकी ढेर सारी किताबें हैं। लेकिन ये इंपॉर्टेंट किताब का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया था, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो सारा डिटेल्स हो गया zosh malih abadi के बारे में जो आप लोग के बुक में दिया गया था, वो हर एक डिटेल्स बता दी। I hope आप लोग को समझ में आया होगा, पूरा चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया। zosh malih abadi मुसन्निफ़ के बारे में भी आप लोग समझ गए और ये nazm को भी आप लोग समझ ही लिए, पूरा मैं पढ़कर समझा दी। तो I hope एक परसेंट भी डाउट नहीं बचा होगा, लेकिन कोई भी डाउट बचा है तो आप लोग कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में मैं इस कन्फ्यूजन को क्लियर कर दूं। बाकी जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करें, शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ फटाफट शेयर कर दें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए हुए, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और I hope आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले ही लिए होंगे, और आप लोग अगर स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो ले लीजिए, अभी भी टाइम है, मैं दे दे रही हूँ स्क्रीनशॉट लेने का समय। अच्छा हाँ, ये मैं भूल ही गई, यहाँ पर ये स्टार लगाई थी, इसको मैं अभी बता दे रही हूँ। नासिक के शागिर्द थे शेख इमाम बख्श। कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है कि नासिक के शागिर्द यानी कि स्टूडेंट कौन थे, ऑप्शन में दिया रहेगा शेख इमाम बख्श। ये सिर्फ ऑब्जेक्टिव में पूछता है, सब्जेक्टिव में नहीं। ऑब्जेक्टिव में पूछेगा नासिक के शागिर्द कौन थे, ऑप्शन में दिया रहेगा शेख इमाम बख्श, ये याद रखिएगा, बहुत बार पूछा भी गया है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए बोर्ड में लिखती हूँ, ठीक है। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, ये तो मैं भूल ही जा रही थी, इसको याद रखना ज़रूरी है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए फाइनली अब कंप्लीट होता है आप लोगों का ये चैप्टर, और धीरे धीरे अब बत्तीसवां चैप्टर है और आठ चैप्टर बचा हुआ है, आसानी से आठ दिन में कंप्लीट हो जाएगा आठ चैप्टर, है कि नहीं। और उसके बाद से धड़ाधड़ जैसे ही टोटल चैप्टर कंप्लीट होगा, मतलब ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का कहकशां बुक कंप्लीट होगा, वैसे ही मैं वन बाई वन चैप्टर करके ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव कराना स्टार्ट करूंगी। और लगभग छः सात चैप्टर तक तो मैं ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव करा कर छोड़ी हूँ, क्वेश्चन आंसर करा कर छोड़ी हूँ, तो जहाँ तक छोड़ी हूँ वहाँ से फिर से स्टार्ट कर दिया जाएगा क्वेश्चन आंसर जो भी हो, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव कंप्लीट करके हिंदी का भी साथ में चल रहा है, हिंदी में भी दस पंद्रह चैप्टर बचा हुआ है, उसको भी फटाफट कंप्लीट कर लेंगे। समझिए कि आप लोगों को उर्दू हिंदी ये जितना भी ट्वेल्थ क्लास का सब्जेक्ट है आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हर एक सब्जेक्ट कवर कराया जाएगा, ठीक है। बस आप लोग बिंदास होकर पढ़ाई करें, मन लगाकर पढ़ाई करें, जो कुछ भी समझाया जा रहा है समझें और याद रखें, बस और कुछ नहीं, ठीक है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।